हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल अब इसे एक राज आर्ट्स क्लासिस में आज हम लोग देखेंगे टुवेल्थ हिस्ट्री के कोश्चन बैंक सॉल्यूशन दो हजार दस पहले कोश्चन के और हम लोग बढ़ते हैं पहला कोश्चन है हमारा हर हरपा सभिता किस यूग की सभिता है पुर पासान यूग नब पासान यूग लोह यूग या कास यूग हरपा सभिता जो है वो किस यूग की सभिता है कास यूग की सभिता है किस यूग की सभिता है कास यूग की सभिता है दो नमर का कोश्चन देखते हैं हम लोग हरपा प्रशिद गरंथ इंडिका की रचना किसने की थी ? कोटिल, मेगास्थनीज, अल बेरुनी या इत सिंग ने परशिद गरंथ, इंडिका की रचना जो है उस वो की थी मेगास्थनीज ने की थी, मेगास्थनीज ने की थी, प्रियाग परिस्ती की रचना किस ने की थी, कालिदास, वानभाट, हरीसेन या पतनजली ने, प्रियाग नम्बर के question की उर बढ़ते हैं हम लोग गुपतो के काल में कौन चीनी यात्री भारत आया गुपतो के काल में कौन चीनी यात्री भारत आया बताईए आप लोग इस question का answer hansong, fang, it sing या वांघ, kaw tutorial काल में fang आया था आगे बढ़ते हैं हम लोग छौन नमबर के कोशन की ओर भारतिय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है मौरे काल गुप्त काल मुगल काल या अग्रेजो का काल कौन सा काल होगा इसमें होगा हमारा गुप्त काल कौनसा काल होगा, गुप्तकाल होगा, कौनसा काल होगा, गुप्तकाल होगा, साथ नमबर की और बढ़ते हैं हम लोग, महा भारत की रचना किस भासा में हुई है, संस्कृत, पाली, प्राकर्थ या हिंदी, किस भासा में हुई है, बताईए, संस्कृत में हुई है, किस भासा कि और बढ़ते हैं हम लोग महात्मा बुद्ध को ज्यान की प्राप्ति कहां हुई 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 महात्मा बुद्ध को ज किस धर्म से है हिंदू बौध सैफ या जैन किस धर्म से है जैन धर्म से है किस धर्म से है जैन धर्म से है आगे बढ़ते हैं हम लोग दस नमबर की ओर असोग किस वंस का सासक था असोग किस वंस का सासक था नंद वंस मौरी वंस गुप्त वंस या चोल वंस तो असोग जो है वो मौरी वन्स के सा सकते, किस वन्स के सा सकते, मौरी वन्स के सा सकते, 11 नमर पर चलते हैं, अकबर नामा की रचना किसने की थी, अमीर खुसरो ने, अल बेरुनी ने, इबन बतूता या अबूल फजल ने, तो यह अकबर नामा है उसकी रचना अबूल फजलने की थी किसने की थी अबूल फजलने की थी बारा नमर की और चलते हैं पानी पत का प्रथम्यूद किस वर्ष हुआ था पानी पत का प्रथम्यूद यहां पे ध्यान दिजेगा यह बोल रहा है पानी पत का प्रथम्यूद क तिन नमबर 1526 इस भी ध्यान दीजे का बोल रहा है पानी पत का पर्थाम्यूद पूछ रहा है 1526 इस भी होगा चलिए आगे बढ़ते हैं तेरा नमर पर भारत का अंतिम मुगल सासक कौन था 14 नमर पर चलते हम लोग मुड़को, मिस्र, तूरकी या इरान किस देश का यात्री था बताईए आप लोग मुरक्को का था किस देश का था मुरक्को का था 15 नमबर पे चलते हैं हम लोग विजय नगर का महांतम सास कौन था विजय नगर का महांतम सास कौन था वीर नर्सिंग, किष्ण देव राई, अच्यूत राई या सदा सिव राई कौन थे विजय नगर के महानतम सासे किष्ण देव थे कौन थे किष्ण देव थे किष्ण भगवान महान होता है क्या हो जाएगा इसका एंसर किष्ण देव राई विजय नगर का महांतम सासा कौन था? कृष्ण देव राई था चलिए आगे भरते हम लोग गोपुरम का संबन है किस से है? गाई से? नगर से? व्यपार से? या मंदिर से? किस से है गोपुरम का संबन? मंदिर से है किस से है? मंदिर से है वीरसẹव लिगायत अंदोलन के जनक कौन थे? या कडाइकल कौन थे? बताए नीचे आप लोग कमेंट में इसका अंसर वासवनना था कौन थे? वासवनना थे एर्ष्ण देंक कौन थे? वासवनना थे चलिए अठारा नमबर पे चलते हैं हम लोग ख्वाजा मोईदीन चिस्ती की दरगा कहां इस्थित है दिली, आगरा, जैपूर या अजमेर कहां है अजमेर में है चलिए ताज महल का निर्मान किसने किया अकबर, जहांगीर, औरन जेव या सा जहां किसने करवाया था, किसने करवाया था, बताईए आप लोग नीचे साजहा ने करवाया था, किसने करवाया था, साजहा ने करवाया था ये कोशन जो आपका 19 नमर का कोशन है वो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है लगवग हर बार आता है ये कोशन और बहुत ज़्यादा ही easy question है याद करने में बिल्कुल भी दिकत नहीं होने वाला है याद रखिएगा ताजमहल का जो निर्मान है वो किसने करवाया था? साजहाने करवाया था चलिए 20 नमबर की और चलते हैं हम लोग दिल्ली से दौलता वाद किस सासक ने अपनी राजधानी परिवर्ति थी की? पहला नमबर है option बलवन मुहम्मद तुगलक अलावदीन खिल जी या अकबर कौन सा हो जाएगा इसका अंसर? अकबर डी नमबर अकबर क्या होगा? डी नमबर अकबर चलिए एकिस नमबर पर चलते हैं हम लोग गांधी जी ने अहसयोग आंदोलन किस वर्स आरंभ किया? 1922, 1922, 1930 यह 1942 थी तो यह गांधी जी थे वो अहसयोग आंदोलन 1923 में शुरू किये थे कब किये थे? 1923 में शुरू किये थे 22 नमर पे चलते हैं हम लोग 22 नमर का question है हमारा भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस की अस्थापना कब हुई थी 1857 इस भी 1875 इस भी 1885 इस भी या 1905 इस भी तो हमारा जो एंसर हो जाएगा वो C नमर हो जाएगा 1885 इस भी चलिए 23 नमर पर चलते हैं बंगाल के विभाजन के घोसना किस वर्स हुई थी ये question हमेशा ही confusion में रहा है 1905 इस अंसर होगा या 1906 होगा बच्चों को बहुत जादा ही दिक्कत होता है लेकिन दिक्कत वाली कोई बात है नहीं इस वीडियो कर देखकर आप बहुत आसानी से बता सकते ह इस question का answer क्या होने वाला है चलिए देखते हैं बंगाल के विभाजन की घोसना किस वर्स हुई 1905 इस भी 1906 इस भी 1911 इस भी हमें हमेशा ही याद रखना है कि बंगाल का जो विभाजन हुआ था वह 1905 इसमी में हुआ था कब हुआ था 1905 इसमी में हुआ था चलिए 24 नमर पर गठन किसने किया इंडियन नेशनल आडमी का गठन किसने किया भगत सिंग चंद्र सेखर राजाद सुभास चंद्र बोस या गांदी जी किसने किया था सुभास चंद्र बोस ने किसने किया था सुभास चंद्र बोस ने लाश्ट कुशन पर हम लोग चलते हैं भारत किस वर सब्रेक्ती बना से निजिस बावनेस बावनेस यहां पूच रहा हैं दिया हुआ है इसके बारे में इसके बारे में कि हमारा भारत जो है वो कब आजाद हुआ कब आजाद हुआ तो एंसर क्या हो जाता 1947 में 1947 में हमारा भारत आजाद हुआ था और 1950 में हमारा भारत का हुआ था गंतंत्र हुआ था चलिए आज के इस चैनल पे आप सब का स्वागत था और हम लोग आपको हमेशा इसी तरह का वीडियो डालते रहेंगे आप लोग से बस यही उम्मीद लगाए हैं कि आप हम लोग के इस चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें और अपने दोस्तों तक पहुंचाएं थैंक्स